Welcome to Alish Bakestry and Foods. Let's decorate a beautiful purple cake in coffee flavor. और मैं डेकोरेट कर रही हूँ थ्री पाउंड केक, जिसके लिए यहाँ पे मैंने दो कॉफ़ी स्पंज लिए हैं एट एट इंचेस के। And see the coffee chunks makes this more delicious, yum. और इन स्पंज को बनाने के लिए मैंने थ्री पाउंड रेसिपी ही फॉलो की है, लेकिन मैंने उनको दो पैंस में बेक किया है ताकि इवन लेयर्स बने और इस डिज़ाइन के अकॉर्डिंग मुझे हाइट भी अच्छी चाहिए, इसीलिए मैंने फोर लेयर में बनाया है। और दोनों ही स्पंज ऊपर से बिल्कुल फ्लैट हैं, तो लेयर बहुत अच्छी इसकी कटिंग हुई है। इसमें हमारी क्रीम की लेयरिंग भी बहुत अच्छी होगी क्योंकि लेयर्स, स्पंज की लेयर्स इवन है। और फिर मैंने इसे सोक किया है कॉफ़ी सिरप से। और स्पंज की इवन कटिंग कैसे करनी है, सोक कैसे करना है, क्रीम की लेयरिंग कैसे करनी है इवन, तो अगर आपने मेरी वो वीडियो नहीं देखी है तो वो चैनल पे अवेलेबल है, आप उसको वहाँ पे चेक कर सकते हैं। सारी चीज़ें मैंने डिटेल से बताई हुई हैं। क्रीम की लेयरिंग के बाद मैं इसके ऊपर ऐड कर रही हूँ बहुत सारे white chocolate chips. White chocolate chips इसमें मिल्क का फ्लेवर देंगे, क्योंकि कस्टमर ने चॉकलेट कॉफ़ी फ्लेवर नहीं करवाया, वरना मैं डार्क चॉकलेट चिप्स डालती हूँ, उन्होंने सिर्फ कॉफ़ी फ्लेवर का है। Then मैंने इसके अंदर वाइट चॉकलेट चिप्स ऐड किए हैं। और डिफरेंट स्पंज रेसिपी के लिए स्पंज रेसिपी प्लेलिस्ट ऊपर आई बटन में शो हो रही है और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक है, तो वो चेक करें। लेकिन उससे पहले अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then subscribe करें and don't forget the press bell icon. और स्पंज की हर लेयर रखने के बाद हम उसको साइड से थोड़ा सा सेट करेंगे कि स्पंज कहीं से बाहर ना निकल रहा हो, और सेट करने के बाद हल्का सा ऊपर से प्रेस करके उसको सिक्योर कर देंगे। वैसे तो हाइटेड केक्स को सिक्योर करने के लिए हम बबल स्ट्रॉ भी यूज़ करते हैं, लेकिन इसका विड्थ अच्छा है इसकी हाइट के अकॉर्डिंग, तो फिर इसमें बबल स्ट्रॉ की इतनी कोई ज़रूरत नहीं है, इसलिए मैंने नहीं डाले हैं। लेकिन अगर मैं यही हाइट बना रही होती सिक्स इंचेस स्पंज के साथ, तो फिर मैं उसमें बबल स्ट्रॉ ऐड करती। और यहाँ तक तो लेयरिंग कंप्लीट हो गई। लेयरिंग के बाद भी मैं इसकी क्रम कोटिंग कर रही हूँ, वो भी वाइट क्रीम से। वाइट से, यस वाइट से करेंगे, पर्पल भी करेंगे, लेकिन पहले वाइट की क्रम कोटिंग करके। और साथ में मैं इसके स्क्रैपर भी यूज़ कर रही हूँ स्मूथ करने के लिए। अच्छा है जितना फाइन लुक आ जाए। बॉटल में सिरप ख़त्म हो गया था तो मैंने रिफिल करके फिर बाद में सोक कर दिया है, इसीलिए मैंने सिर्फ साइड्स कवर की थी। वैसे तो हमने पूरे केक को पहले वाइट क्रम कोट कर लेना है और एजेस भी इसके अच्छे से स्मूथ कर लेना है, ताकि हम जब इसके ऊपर पर्पल क्रीम अप्लाई करेंगे तो वो अच्छे से प्लेन रहे। और एक थिक सी क्रम कोटिंग के बाद अब यहाँ पे मेरे पास है पर्पल कलर, जिसको मैंने फिल कर लिया है पाइपिंग बैग में और अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। और पाइपिंग बैग को बिल्कुल थोड़ा सा कट करेंगे और फिर पूरे केक पे इस तरीके से हमने पर्पल क्रीम लगानी है। और इस टेक्निक को यूज़ करते हुए red, black, blue, purple means कोई भी डार्क कलर आप इजीली बना सकते हो, वो भी वाइट बेस पे विदाउट एनी शेड। तो पूरे केक को क्रीम से इसी तरीके से कवर करेंगे और बीच बीच में वाइट वाइट एरिया नज़र आ रहा है तो वहाँ पे क्रीम की फिलिंग करनी है। जो ज़्यादा बड़े गैप्स हैं वहाँ पे अच्छे से फिल कर देंगे, जहाँ पे छोटे छोटे गैप्स हैं तो उनको अगर रहने भी देंगे तो वो चल जाएगा, जब हम उसको स्क्रैप करेंगे then वो फिल हो जाएंगे। तो टॉप को मैंने स्पैचुला से लेवल करके स्पैचुला से ही ऊपर की हल्की सी क्रीम कट भी कर ली है और साइड्स पे हम स्क्रैपर यूज़ करेंगे। और स्क्रैप करने के बाद जहाँ पे थोड़ी क्रीम की कमी हो वहाँ पे हमने टचिंग करनी है कुछ इस तरीके से, और तब तक स्क्रैप करना है जब तक हमें अच्छा फाइन लुक नहीं मिल जाता। इतना इनफ है। और एजेस एजेस पे मैंने इतना ज़्यादा ध्यान नहीं दिया है क्योंकि इसके ऊपर फ्रॉस्टिंग होनी है तो इतना काफ़ी है। और यहाँ पे मेरे पास है डार्क पर्पल कलर, ये पर्पल का ही शेड है लेकिन इसमें ब्लू करेक्टर बहुत ज़्यादा है। तो डार्क पर्पल कलर को मैंने एक पाइपिंग बैग में फिल कर लिया है और दूसरे पाइपिंग बैग में मैंने दूसरी नोज़ल रखी है बड़ी, और उसकी साइड पे इस तरीके से मैं क्रीम लगा के उसको स्प्रेड कर दूंगी। हाफ पाइपिंग बैग में ऊपर तक मैंने इसको स्प्रेड कर दिया है। अब इसके अंदर मैं लाइट पर्पल क्रीम फिल कर रही हूँ जिससे मैंने केक को कवर किया है। तो ये जब हम इसके फ्लावर्स बनाएंगे तो ये दो शेड्स के बनेंगे, लेकिन जो ब्लू वाला शेड होगा वो हल्का ही रहेगा, बिल्कुल हाफ हाफ नहीं रहेगा, हल्का हल्का शेड रहेगा। फिल करने के बाद इसको हल्का सा मिक्स करना है, बहुत ज़्यादा नहीं वरना सारे कलर्स आपस में मर्ज कर जाएंगे, एक नया ही कलर बन जाएगा, शेड नहीं रहेगा। तो बिल्कुल हल्का हल्का सा इसको मैंने मिक्स कर लिया है और स्टार्टिंग की कुछ क्रीम हम निकाल देंगे और फिर चेक कर लेंगे कि राइट साइड पे हाथ रोटेट करने से अच्छे फ्लावर्स और शेड्स बन रहे हैं या लेफ्ट पे, जिस तरफ अच्छे बन रहे हो हम वही बनाएंगे। केक को केक बोर्ड पे शिफ्ट करने के बाद यहाँ पे मैं एक स्पेसिफिक पैटर्न में ही फ्लावर्स बना रही हूँ, जिसके लिए यहाँ पे मैंने फ्लावर्स के लिए नोज़ल यूज़ किया है 183। यहाँ पे मैंने 2D या 1M nozzle use नहीं किया क्योंकि उसके फिर बहुत शार्प फ्लावर्स बनते हैं और मुझे शार्पनेस नहीं चाहिए। तो ये एक स्पेसिफिक पैटर्न है जिसमें हमने सारी पाइपिंग करनी है। और यहाँ पे सेकंड नोज़ल है बी सिक्स। बी सिक्स में मैंने डार्क पर्पल जो जिसमें ब्लू करेक्टर ज़्यादा है वो फिल कर लिया है और इसके हम रैंडमली ही ड्रॉप्स लगाएंगे क्योंकि हमने इससे जो बीच बीच में गैप्स हैं वो फिल करने, लेकिन फुल फिल नहीं करने क्योंकि और भी नोज़ल्स यहाँ पे अभी यूज़ होने वाली हैं। और अब आ जाता है कि मैंने इतना डार्क कलर वो भी whipping क्रीम में कैसे बनाया। तो इसके लिए यहाँ पे मैंने कलर यूज़ किए हैं विप ग्योर के जेल कलर, और उसकी बहुत सारी क्वांटिटी मैंने उसमें ऐड की है और अच्छे से मिक्स करके फिर मैंने इसको थोड़ी देर रख दिया है ताकि ये सेट हो जाए। सेट होने पे ये थोड़ा सा हार्ड हो जाता है, हार्ड हो जाता है देन पाइपिंग अच्छे से हो सकती है। और डार्क कलर के बाद यहाँ पे मैं लाइट कलर के भी ड्रॉप्स लगा रही हूँ, जिसके लिए यहाँ पे मैंने नोज़ल यूज़ किया है क्लोज स्टार। आप क्लोज स्टार या 133 या फिर बी सिक्स भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि हमने डिफरेंट कलर्स यूज़ करते हुए स्मॉल नोज़ल से बस फिलिंग करनी है। लाइट पर्पल से मैंने काफ़ी अच्छी फिलिंग कर दी है, लेकिन अभी भी इसमें बहुत सारे गैप्स हैं और उन गैप्स को फिल करने के लिए यहाँ पे मैं एक और कलर यूज़ कर रही हूँ, वो भी इससे डार्क, मीन्स अब ये सबसे डार्क कलर होने वाला है। और ये है यहाँ पे ब्लैक कलर, और ये ब्लैक कलर भी मैंने व्हिप्ड क्रीम में ही बनाया है, ये चॉकलेट गनाश या बटर क्रीम नहीं है, whipping क्रीम ही है। और ब्लैक ड्रॉप्स के लिए यहाँ पे मैंने नोज़ल भी बी सिक्स ही यूज़ किया है, जिससे मैंने ब्लू ड्रॉप्स लगाए थे। तो ब्लैक और ब्लू के लिए मैंने बी सिक्स किया है, पर्पल के लिए भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने पर्पल बस क्लोज स्टार से कर लिए। और अब जितने भी गैप्स बचे हुए हैं अच्छे से ब्लैक से ही मैं फिल कर रही हूँ, क्योंकि इतने कलर्स इनफ हैं। और अगर आप घर बैठे बेकिंग एंड डेकोरेशन सीखना चाहते हैं तो आप मेरी online Baking Classes ज्वाइन कर सकते हैं, ये वर्ल्ड वाइड है। डिटेल्स के लिए कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और ये फुल फिल्ड हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर सिर्फ पर्ल्स ऐड कर रही हूँ। पर्ल्स भी सिर्फ जो ब्लैक ड्रॉप्स हमने लगाए थे सिर्फ उसके ऊपर ऐड कर रही हूँ, रैंडमली ही नहीं लगा रही, सिर्फ ब्लैक ड्रॉप्स के ऊपर ही पर्ल्स लगा रही हूँ, क्योंकि ब्लैक कलर इतना प्रोमिनेंट नहीं हो रहा था लाइटिंग की वजह से, लेकिन जब पर्ल्स लगे हैं इसके ऊपर तो इसमें जान आ गई है। और कमेंट्स आ रहे होते हैं कि ये पर्ल्स ईटेबल हैं, तो जी ये शुगर पर्ल्स हैं, ये ईटेबल होते हैं। पर्ल्स ऐड करने के बाद अब मैंने इसकी ड्रिपिंग करनी है, तो ड्रिपिंग के लिए यहाँ पे white chocolate ganache में पर्पल कलर ऐड करके पर्पल ड्रिपिंग कर रही हूँ। वाइट चॉकलेट में वाटर गनाश थोड़ा सा ट्रिकी होता है, तो आप यहाँ पे क्रीम गनाश यूज़ कर सकते हो, three ratio one, three parts of chocolate, one part of cream. और यहाँ पे मैं ड्रिपिंग भी एक स्पेसिफिक पैटर्न में ही कर रही हूँ कि पहला जो ड्रिप है वो थोड़ा सा छोटा हो, उसके बाद थोड़ा बड़ा, फिर बड़ा। और ये जब अपना टाइम लेके फ्लो करके नीचे आ जाएगा then आपको दिखेगा कि ये किस पैटर्न में मैंने रखा है। तो ये हाथ के प्रेशर पे डिपेंड करता है कि किस तरह ड्रिपिंग हमने करनी है। और अब मैं इसका लगा रही हूँ टॉप बॉर्डर, जिसके लिए यहाँ पे मैंने नोज़ल यूज़ किया है, टू डी नोज़ल, और उसके अंदर लाइट पर्पल क्रीम फिल करके मैं स्प्रिंग की तरह हाथ को चला रही हूँ, जैसे हम स्प्रिंग बना रहे हैं, गोल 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 गोल। तो हमने पाइपिंग भी एक स्पेसिफिक पैटर्न में की है और ड्रिपिंग भी। और इतनी अच्छी ड्रिपिंग करने के लिए आपकी जो गनाश होनी चाहिए वो थोड़ी सेटल्ड होनी चाहिए, थोड़ी सी हार्ड होनी चाहिए, तभी आप उसको कंट्रोल कर पाएंगे। और ये है हमारे केक का फाइनल लुक और इसके टॉप पे मैंने उर्दू राइटिंग की है। I hope आपको वीडियो यूज़फुल लगी हो, पसंद आई हो। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें and don't forget the press bell icon ताकि मेरी आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। अब बस मैं इस केक को पैक कर रही हूँ और यहाँ पे मैंने केक बॉक्स यूज़ किया है टेन बाई एट इंचेस का। और आपको ये केक कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.